जिंदगी में अपनी तुलना किसी से भी मत कीजिए। जैसे चांद और सूरज की तुलना नहीं की जा सकती क्योंकि दोनों ही अपने अपने वक्त पर चमकते हैं। परिस्थितियां जब विपरीत होती है तब प्रभाव और पैसा नहीं, स्वभाव और संबंध काम आते हैं। याद रखिएगा कि छल और धोखे में बेशक बल है, लेकिन प्रेम में आज भी हल है। नमस्कार, मैं हूं मोहित Kamal shrimali, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज का राशिफल यानी कि 14 अक्टूबर के इस विशेष एपिसोड में। साथ ही मैं आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं जिनका आज जन्मदिन है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। आज तारीख 14 अक्टूबर 2021 है और दिन गुरुवार का है। आज के विशेष उपाय में कैसे हो सकती है पान के पत्तों से नवरात्रि में कामना पूर्ति, इस एपिसोड के अंत में बतलाऊंगा। पंचांग की बात करते हुए आगे बढ़ते हैं तो संवत 2078 का अश्विन शुक्ल पक्ष चल रहा है। नवमी तिथि है छह बज के बावन मिनट तक शाम के, जिसके बाद में दशमी तिथि आरंभ हो जाएगी। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र रहने वाला है सुबह नौ बज के चौंतीस मिनट तक, जिसके बाद में श्रवण नक्षत्र आरंभ होगा। मकर राशि का चंद्रमा रहेगा। वहीं पे दोपहर को डेढ़ बजे से लेके तीन बजे तक के बीच में राहु काल रहने वाला है। ऐसे में कोई भी शुभ काम मत कीजिएगा। शुभ चौघड़िया मुहूर्त जो है वो रहेगा सुबह छह बज के चालीस मिनट से आठ बज के दस मिनट तक और उसके बाद में दोपहर में बारह बज के चालीस मिनट से डेढ़ बजे तक। तो इस समय में जो भी आप खरीदना चाहते हैं, क्योंकि नवमी तिथि है तो ऐसे में जो भी चीजें आप खरीदना चाहते हैं आज के दिन, इस समय में खरीदिएगा, बहुत ही शुभ साबित होगी, बहुत ही लाभकारी साबित होगी। अब बात करते हैं उन लोगों की जो कि आज यात्रा करने वाले हैं। ऑफिस सबको जाना ही पड़ेगा, काम सबको करना ही पड़ेगा, तो नवमी तिथि की छुट्टी हर किसी को तो मिलेगी नहीं। तो ऐसे में अगर कोई इंपॉर्टेंट काम से आप बाहर निकलने वाले हैं, पश्चिम दिशा में अगर आप यात्रा कर रहे हैं, तो मान करके चलिएगा जो भी काम करेंगे उसमें सफलता जरूर मिलेगी। वहीं पे दक्षिण दिशा और आग्नेय दिशा, आग्नेय जिसको कि साउथ ईस्ट दिशा बोला जाता है इंग्लिश में, तो इन दिशाओं में आज के दिन अगर आप यात्रा करते हैं तो आपको रुकावटें देखनी पड़ेगी, प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ेंगी। जो काम करना चाहते हैं वो सीधे हाथ से आपके नहीं हो पाएगा, बहुत ही रुक रुक करके आपका काम आगे बढ़ेगा। इसका उपाय क्या कहे? उपाय के तौर पे दिशाशूल दोष परिहार जो है, दही खा करके यात्रा आरंभ कीजिएगा। अपने आप देखेंगे कोई भी कैसा भी विघ्न हो अपने आप हटता नजर आएगा।
सूर्योदयकालीन कुंडली में आज के दिन आश्रय योग, शश महापुरुष योग, गज केसरी योग, कलद्रुम योग, केंद्रुम भंग योग, सम योग, काहल योग, शंख योग, कर्म सिद्धि योग जैसे राजयोगों का साथ मिलने वाला है। अब ऐसे में हमेशा ध्यान रखिएगा, राजयोग हर किसी की कुंडली में है। किसी की कुंडली में जवानी में आता है, किसी की कुंडली में बचपन में आता है, तो किसी की कुंडली में बुढ़ापे में आता है। अक्सर हमने लोगों को देखा है कि कोई बच्चा है, जब उसका बचपन था बड़े ही ऐशो आराम से निकला था, जैसे ही जवानी आई स्ट्रगल शुरू हुई, एक के बाद में एक स्ट्रगल शुरू हुई, परेशानियां खत्म होने का नाम ही ना ले रही थी। तो ऐसे में जहां पे राजयोग है, राजयोगों ने उसके बचपन को संवार दिया था, क्योंकि बच्चा खुद कमा नहीं सकता था तो मां बाप को इतना काबिल बनाया कि बच्चे को सारी सुख सुविधाएं मिल पाए। पर जब जवानी आई, मां बाप का साथ हटा, तब वो बच्चा अपने आप को ऐसे एनवायरनमेंट में पाता है जहां पे वो सब कुछ नहीं कर सकता। ये सिर्फ और सिर्फ दुर्योगों के कारण है। जैसे कुंडली में राजयोग जो होते हैं उनके विपरीत में होते हैं दुर्योग। तो दुर्योग इंसान को फेलियर्स देते हैं, रुकावटें देते हैं, मुंह के बल बार बार गिराते हैं। तो यहां पे ये चीज देखने को मिली। अगर आप भी जानना चाहते हैं कि आपकी कुंडली में राजयोग है या नहीं है, जो राजयोग है उससे आपको क्या फायदा मिलेगा, उसका फायदा कब मिलेगा, उसकी दशा कब शुरू होगी, तो इन सभी जानकारी के लिए आपको राजयोग जन्म पत्रिका बनवाने की जरूरत पड़ती है। और यहां पे सिर्फ राजयोग जन्म पत्रिका हम बात नहीं कर रहे, हम संपूर्ण कुंडली के साथ में राजयोग जन्म पत्रिका की बात कर रहे हैं। अगर आप बनवाना चाहते हैं तो अभी दिवाली से पहले अगर अगर हम पहले बनाते हैं तो ऐसे में पच्चीस सौ रुपए का लक्ष्मी विनायक कलश जो है, जिसकी दीपावली पर स्थापना की जाती है, पूजा की जाती है, तो वो आपको उपहार के तौर पे हम प्रदान करेंगे। ये हमारी तरफ से एक तरीका है, या ये बोल सकते हैं हमारी तरफ से एक जरिया है कि आप सभी में धर्म और आस्था की जागृति करें। हम चाहते हैं कि हर हिंदू अपने धर्म के बारे में सोचे, जो प्रथाएं हैं उसको फॉलो करे। तो ऐसा ही कुछ आप सभी को मोटिवेट करने के लिए ये गिफ्ट के तौर पे आपको दिया जाएगा। अगर इस पे और जानकारी चाहिए है, आपको लक्ष्मी विनायक कलश में क्या-क्या मिलेगा, अगर उसका आपको पता करना है तो साइड में जो नंबर है इन पे आप संपर्क कर सकते हैं। अब क्योंकि आज नवमी तिथि है, नवरात्रि का अंतिम दिन है, कल विजयदशमी आने वाली है, तो ऐसे में इससे ज्यादा शुभ अवसर और कोई नहीं हो सकता कवच निर्माण के लिए। सात अक्टूबर से कवच निर्माण आरंभ हुए थे और पंद्रह अक्टूबर को विजयदशमी तक लगातार आप सभी के लिए कवच का निर्माण हम किए जा रहे हैं। आप में से बहुत लोगों ने इसका फायदा ऑलरेडी उठाया है, संपर्क किया है, अपने लिए कवच पता किया है, उसके बाद में अपना कवच जो आपको चाहिए था, जो आपकी कामना पूर्ति थी, जो आपकी समस्या थी, उसको सुलझाने के लिए आपने कवच भी मंगाया। और ये आज की ही बात नहीं है, जब भी कोई शुभ अवसर आता है आप जरूर कॉल करके अपनी, अपने आसपास के लोगों की समस्याओं के लिए उन सभी के लिए कवच मंगवाते हैं। चाहे वो परिवार के लोग हैं, दोस्त हैं या फिर राह चलता कोई आदमी है जो कि आप समझते हैं कि अगर मैं इसकी मदद करूं तो अच्छा हो। तो ऐसे कई लोग हैं जो सिर्फ खुद के लिए ही नहीं बाकियों के लिए भी कवच मंगाते हैं। तो ऐसे में अगर आप आज के दिन, आज और कल जो आपके लिए कवच निर्माण होने वाले हैं, आप उसमें करवाना चाहते हैं अपने लिए भी कवच निर्माण, तो साइड में जो नंबर दिए हैं इस पे संपर्क कीजिएगा। यहाँ पे ध्यान रखना आपको क्या है, कवच निर्माण जब करेंगे तो उसके लिए आपकी डेट ऑफ बर्थ चाहिए होगी, आपकी टाइम ऑफ बर्थ चाहिए होगी, आपकी प्लेस ऑफ बर्थ चाहिए होगी, आपके पिताजी का नाम चाहिए होगा, अगर शादीशुदा हैं तो आपके पति का नाम चाहिए होगा, और ऐसे में साथ में हमें आपका गोत्र चाहिए होगा। तो जब ये सारी इंफॉर्मेशन आ जाएगी हमारे पास में, ये सारी आप जानकारी जब आप हमें प्रदान करेंगे तो उसके बाद में ही आपके लिए कवच निर्माण संभव होगा। क्योंकि कवच निर्माण में जो जाप होंगे, जो मंत्र होंगे, उनकी शक्तियां होंगी, वो सभी सिर्फ और सिर्फ आपके लिए होंगी। तो ऐसे में जो उसका फायदा है वो भी सिर्फ आपको ही मिल पाएगा। अगर आप भी चाहते हैं इस मौके का फायदा उठाना तो जल्दी से जल्दी संपर्क करने की कोशिश जरूर करें। अब आपको एग्जाम्पल के तौर पे या तो फिर ये बोलूं कि सरल तरीके से कौन सी समस्या के लिए आपको क्या कवच पहनना चाहिए है, तो उसकी कुछ जानकारी आपको ऐसे ही प्रदान कर रहा हूं। आप स्वास्थ्य संबंधित समस्याओं के लिए या निरोगी काया के लिए परेशान हैं, आप चाहते हैं कि आपको निरोगी काया मिले, आप स्वस्थ रहें, तो ऐसे में धन्वंतरी कवच जो है वो आपको जरूर धारण करना चाहिए है। घर में कले कलेश है, उसका वातावरण हमेशा रहता है, चाहे पति पत्नी है तो एक दूसरे का विरोध करते रहते हैं, एक दूसरे पे गुस्सा होते रहते हैं, सीधे मुंह बात नहीं करते। चाहे पिता पुत्र हैं, झगड़ रहे हैं, घर की महिलाएं हैं, किसी ना किसी वजह से एक दूसरे के साथ में झगड़ती रहती है, पूरे घर का माहौल खराब कर देती है। तो ऐसी स्थितियां घर को तनावपूर्ण बना देती है। इन सभी से बचने के लिए एकादश रुद्र कवच जो है वो घर के सदस्यों को धारण करना चाहिए है। लॉकडाउन के बाद में दुकानें तो खुल गई है पर ग्राहक नहीं आ रहे हैं, आमदनी नहीं हो रही है। जिस तरीके से सोचा था कि उभर जाएंगे वापस, उभर नहीं पा रहे हैं। जो व्यापारी बंधुगण हैं, आगे ही आगे बढ़ना चाहते हैं, उनके लिए लक्ष्मी नारायण कवच धारण करना सबसे ज्यादा शुभ साबित हो सकता है, क्योंकि उन्हें लक्ष्मी जी और विष्णु जी दोनों का साथ जरूरी है। अब बात करते हैं बच्चों की। तो जिन पेरेंट्स को अपने बच्चों से लापरवाही की, कुसंस्कारों की, रास्ता भटकने की शिकायत रहती है, हमेशा डर लगा रहता है कि कहीं मेरा बच्चा ड्रग्स तो नहीं ले रहा है, गलत लोगों के साथ में नहीं उठ बैठ रहा है, कहीं किसी चक्कर में तो नहीं पड़ा है, बच्चों की ऑनलाइन क्लासेस तो चल रही है, पर लापरवाही ऐसी है बच्चों की कि ध्यान नहीं दे पा रहे हैं। ऑनलाइन क्लासेस के समय में उठ नहीं पा रहे हैं, मोबाइल मंगवा लिए हैं पेरेंट्स से, पर खेल रहे हैं उस पर। तो ऐसी स्थिति में बच्चे अगर हैं 18 वर्ष के नीचे के, तो उन्हें सरस्वती कवच जरूर आपको पहनाना चाहिए है। चाहे कैसा भी बच्चा हो, टॉप रैंकर बच्चा है, उसे भी सरस्वती कवच पहना करके एक बार देखिएगा, अपने आप जो होगा उसको चमत्कार से कम नहीं है। अब अगर बच्चा 18 से ऊपर का है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहा है, बहुत परेशान है, चाहता है कि किसी भी तरीके से उसे सफलता मिले, तो एक होता है मेहनत, हर कोई करता है। दूसरा होता है भाग्य, हर किसी को नहीं मिलता है। तो यहां पे बच्चे की मेहनत को भाग्य का साथ मिले, उसके लिए अष्टविनायक कवच उन्हें जरूर पहनाइएगा। इसके बाद में बात आती है इकोनॉमिक स्लो डाउन की। चारों तरफ आज की तारीख में इकोनॉमिक स्लो डाउन चल रहा है। जो कमाना चाहते हैं पूरे तरीके से कमा नहीं पा रहे हैं, लोगों की नौकरियां जा रही है, जो लोग नौकरी कर रहे हैं उसमें हमेशा डर में रहते हैं कि कहीं हमारे ऊपर छटनी ना हो जाए। जो बिजनेसमैन है वो परेशान हो रहे हैं कि जिस तरीके से कमाना चाहिए उस तरीके से कमा नहीं पा रहे हैं। तो ऐसे में अष्टलक्ष्मी कवच धारण करना आपके लिए हितकारी साबित हो सकता है। संतान के विवाह में बाधाएं आ रही है तो आप उन्हें शिवगौरी कवच जरूर धारण कराएं। जो जीवन में सुख शांति, कर से राहत, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष सब कुछ चाहते हैं, उन्हें दस महाविद्या कवच धारण करना आज के समय में सबसे ज्यादा शुभ साबित हो सकता है। हमेशा याद रखिएगा, बीता हुआ कल जो है वो बदलने का वादा नहीं कर रहा हूं, कोई जादू नहीं बता रहा हूं। जो चीजें देखी है, अपनी आंखों से देखी है, आप सभी के लेटर्स, आप सभी के फोन कॉल से हमने सीखी है, वही चीजें आप सभी को बता रहा हूं। हमेशा ध्यान रखिएगा, बीता हुआ कल नहीं बदल सकते, पर आने वाला कल जो है उसको बदलने की शक्ति सिर्फ और सिर्फ आपके हाथ में जो फोन है उसके अंदर है। बिना समय गंवाए नवमी का और विजयदशमी का जो शुभ मुहूर्त है उसका फायदा जरूर उठाएं। तो आइए शुरू करते हैं आज का राशिफल और सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि की। तो मेष राशि के लिए राशि भाव से दशम भाव के अंदर चंद्रमा स्थित है, मित्र तारा का साथ मिल रहा है और अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स जो दिन को 200% पॉजिटिव बनाने का काम करने वाले हैं। तो ऐसे में नवमी का दिन और इतना ज्यादा सुख समृद्धि आपको मिल सकती है, सफलता आपको मिल सकती है। जो भी काम कर रहे हैं उसमें ध्यान कीजिएगा, ध्यान लगाइएगा। जो भी योजनाएं बना रहे हैं, जो योजनाएं आप आज के दिन सफल तरीके से, सही तरीके से उतारना चाहते हैं, तो ये सारी चीजों में आपको सफलता जरूर मिलेगी। समाज में लोक प्रसिद्धि आपकी बढ़ेगी, लोगों से जो आपके संबंध हैं वो बहुत ही मित्रतापूर्ण बढ़ने वाले हैं। अगर आप पब्लिक फिगर हैं, सेलिब्रिटी हैं, इन्फ्लुएंसर हैं, यूट्यूबर हैं मेरे जैसे, या कोई बहुत ही बड़े पॉलिटिशियन हैं, तो आज के दिन बहुत ही ज्यादा प्यार भी बटोरने को आपको मिलने वाला है लोगों से।
अगर ऐसे में ही आप कोई भी आज के दिन शुभ घड़ी के अंदर कोई डील करना चाहते हैं, कोई लैंड खरीदना चाहते हैं, कोई प्लॉट खरीदना चाहते हैं, कोई फ्लैट खरीदना चाहते हैं, मकान खरीदना चाहते हैं, तो इन सभी चीजों में बहुत ही ज्यादा आपको लाभ मिल सकता है। और ऐसे में ही आपको नौकरी जो कर रहे हैं लोग, उनको अचानक से एक बहुत ही मीठा सा बदलाव अपने काम में देखने को मिल सकता है। अंदर से आज बहुत ही ज्यादा एनर्जेटिक रहेंगे, बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव रहेंगे, बहुत ही ज्यादा खुश रहने वाले हैं। और ऐसे में चीजें जो है वो अपने आप आपके लिए आगे बनती चली जाने वाली है। शुभ रंग आज रहेगा आपके लिए कॉपर कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फोर। अब बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि के लिए राशि भाव से नाइन्थ हाउस में चंद्रमा है, प्रत्यारी तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 22 डॉट्स हैं जो दिन को आज के लिए बना देते हैं आपके लिए 40% सपोर्ट का। ऐसे में आज के दिन कोई पुरानी की हुई गलती सामने आ सकती है, चाहे छोटी से छोटी गलती है कि गाड़ी चलाते हुए सिग्नल तोड़ दिए, या तो फिर गलत तरीके से चला रहे थे, गलत साइड में चला रहे थे तो कोई चालान घर पे आ जाए, तो इन चीजों को लेकर के आज के दिन थोड़ा तनाव बन सकता है। घर में आपको कुछ सुनाया जा सकता है, आपने कोई मिस्टेक कर दी है उसके लिए घर वाले आपको डांट सकते हैं। तो ऐसे में आप बहुत ही ज्यादा क्रोधित भी हो सकते हैं, अशांत भी हो सकते हैं, पर ध्यान रखिएगा बहुत ही शुभ दिन है। ऐसे दिन को ऐसी भावनाओं के साथ में खराब मत कीजिएगा, अच्छा सोचिएगा, पॉजिटिव सोचिएगा। कोई भी चीज हुई है माफी मांग के आगे बढ़ने की कोशिश कीजिएगा। धार्मिक तरीके से भी, धार्मिक तौर पे भी अगर देखा जाए तो आज के दिन आस्था आप में बहुत ही ज्यादा उत्पन्न होगी। माता का प्रसाद खा लिया या तो फिर माता की जाकर के मंदिर में आपने प्रार्थना कर ली, उनको एक बार देख लिया, तो अपने आप मन में जो शांति महसूस होने वाली है उसका जवाब आज नहीं मिल पाएगा किसी भी दूसरी तरीके से। बहुत ही ज्यादा शांति आपको महसूस हो सकती है। और ऐसे में ही जहां पे भी जाए दो चीजों का आपको ध्यान रखना है। सबसे पहला, किस तरीके से आप सामने वाले के साथ में बातचीत करते हैं, कैसे बिहेव करते हैं। घर वालों का गुस्सा अगर बाहर निकालने की कोशिश की तो आपके लिए आज का दिन खराब हो सकता है। 40% सपोर्ट मिल रहा है पर ऐसी चीजें करते हुए आपका दिन खराब हो सकता है। नॉर्मली जहां पे आपको छोड़ दिया जाता था, बोल दिया जाता है कोई बात नहीं छोड़ दीजिए, आज के दिन सामने वाला हावी होने की कोशिश करेगा। ऐसे में ही धन की हानि भी आपको हो सकती है। शुभ रंग ऐसे में आज आपके लिए रहेगा ब्राउन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। अब बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि के लिए एट्थ हाउस में चंद्रमा विपत तारा का साथ, अष्टक वर्ग में 35 डॉट्स, दिन को सिर्फ और सिर्फ 33% सपोर्ट का बनाते हैं। ऐसे में आज के दिन दुखी ज्यादा नजर आएंगे, रोगों से ग्रसित ज्यादा रहेंगे, कोई ना कोई चीज की परेशानी आपको आज के दिन देखने को मिलने वाली है। आसपास में दूसरे लोग आज के दिन बहुत ज्यादा खर्च कर रहे हैं, बहुत नई चीजें ला रहे हैं, पर आप नहीं ला पा रहे हैं। इस चीज को देख करके बहुत ही ज्यादा खराब भी महसूस करेंगे। ऐसा सोचेंगे कि आपने ऐसे क्या पाप किए हैं कि आपको यह सौभाग्य नहीं मिल रहा। पर ध्यान रखिएगा, हर कोई अपनी जिंदगी में अलग दौड़ दौड़ रहा है। अपनी दौड़ को सामने वाले के साथ में नापेंगे तो हमेशा अपने आप को यही सोचेंगे कि मैं पीछे क्यों हूं। पर जब दौड़ में अकेले ही हो तो हमेशा यही सोचोगे कि सबसे आगे ही मैं चल रहा हूं। यह मानसिकता के साथ में सोचने की कोशिश कीजिएगा आज के दिन। अपने आप नेगेटिव को पॉजिटिव कैसे कन्वर्ट करना है यह सोचना है आज। अपने आप को और ज्यादा मोटिवेट करना है, अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस जो है उसको जगाने की कोशिश करनी है। मेहनत हर किसी को करना है, भाग्य का साथ भी मिलेगा, पर आज भाग्य का साथ नहीं मिल पा रहा है तो इसके लिए हाथ पे हाथ धर के तो बैठ नहीं सकते। ऐसे में आज के दिन घर वालों से भी सपोर्ट की अगर उम्मीद लगा करके बैठेंगे तो आपको निराशा ही हाथ लगने वाली है। और आज के दिन चाहे दोस्त हुए, कलीग्स हुए, ऐसी महिलाएं हैं जो आपकी बहुत ही ज्यादा मित्र हैं, बहुत ही अच्छे मित्र हैं, आप एक कुछ बोल देते हैं उसके साथ में वो अपना सब कुछ आप पे लौटाने को तैयार है, क्योंकि वो आपको अपनी जिंदगी का इतना अहम पार्ट मानती हैं। तो ऐसे में इन लोगों से आज के दिन आपको लाभ हो सकता है। कितनी भी बड़ी समस्या हो, ये आपको बाहर निकालने में सक्षम साबित होने वाले हैं। शुभ रंग रहेगा आज आपके लिए पिंक कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। अब बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि के लिए सप्तम भाव में चंद्रमा है, वध तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 37 डॉट्स हैं, दिन को 67% पॉजिटिव बनाने का काम करने वाले हैं। आज का दिन सेटिस्फाइड आप रहेंगे, खुश रहेंगे, जो चीज करना चाहते थे वो करने का मौका मिल रहा है। और ऐसे में ही आज के दिन कोई बहुत ही बड़ा बदलाव आप अपने अंदर लाना चाहते थे, अपने घर में लाना चाहते थे, तो उसमें भी सक्षम साबित होंगे। सुख सुविधाएं आज आपको पूरी मिलने वाली है, घर परिवार से पूरा सपोर्ट मिलेगा, लाइफ पार्टनर जो है आज के दिन आपको बहुत ही ज्यादा खुश कर देगा। और ऐसे में ही आज उनके द्वारा, यानी कि आपके जीवन साथी के द्वारा आपको कोई बहुत ही बड़ा गेन भी मिल सकता है, वाहन का सुख भी मिल सकता है। हो सकता है कि आपका जो लाइफ पार्टनर है वो आपके लिए गिफ्ट के तौर पे कोई गाड़ी लाना चाहता हो, तो ये चीज देख करके आपको और भी ज्यादा उन पे प्रेम आएगा और भी ज्यादा खुशी महसूस होगी। ऐसे में ही शुभ रंग जो है, अगर पिंक कलर आप यूज करते हैं, गुलाबी कलर यूज करते हैं, तो बहुत ही ज्यादा शुभ रहने वाला है आज का दिन। शुभ अंक रहेगा आज आपके लिए नंबर पांच। अब बात करते हैं सिंह राशि की। सिंह राशि के लिए सिक्स्थ हाउस में चंद्रमा है, साधक तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 31 डॉट्स हैं, दिन को 200% पॉजिटिव बनाने का काम करने वाले हैं। ऐसे में आप में से जो भी लोग कोई भी परेशानी से जूझ रहे थे, खास तौर पे स्वास्थ्य को लेकर के, कर्ज को लेकर के, रुपए पैसों को लेकर के, तो आज के दिन वो सारी परेशानियां दूर हटती नजर आ सकती हैं। किसी के साथ में विवाद भी चल रहा था, चाहे घर के अंदर है, घर के बाहर है, तो वो विवाद भी आपके पास एक कदम आगे बढ़ाने से खत्म हो सकता है। सामने वाले को बस ये पता करना है कि आप तैयार हैं चीजों को सुधारने के लिए, तो अपने आप चीजें सुधरती नजर आ सकती है। आज का दिन आपके लिए सेल्फ इंप्रूवमेंट का है। जो नौकरी करते हैं, जो बिजनेस करते हैं, उसमें बहुत ही भारी मुनाफा भी देखने को मिलने वाला है। और ऐसे में ही आज के दिन धन लाभ भी आपको बहुत ज्यादा होगा। जो भी लोग इंटरव्यू देने आज जा रहे हैं या इंटरव्यू दे चुके हैं, आज उनका रिजल्ट आने वाला है, तो आप सभी को बता दूं कि आपके लिए शुभ घड़ी जो है अब बस शुरू ही होने वाली है। अब आपको बस मेहनत करनी है क्योंकि भाग्य का साथ आपको मिलने वाला है। ऐसे में शुभ रंग आज आपके लिए रहेगा ग्रीन, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। अब बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि के लिए फिफ्थ हाउस में चंद्रमा विपद तारा के साथ अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन को यहां पे आपके लिए 40% सपोर्ट का बनाते हैं। तो ऐसे में जो भी बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, चाहे हम 18 वर्ष के नीचे के बच्चों की बात कर रहे हैं या उन बच्चों की बात कर रहे हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, कॉलेज में पढ़ रहे हैं, तो उन सभी के लिए आज का दिन बहुत ही ज़्यादा हेक्टिक होने वाला है। जो आप सोच रहे थे वैसी चीज़ें नहीं हो पाएगी जो आपको अनसेटिस्फाइड कर देगी, गुस्सा दिला सकती है, आपको रोने पे मजबूर कर सकती है। पर ध्यान रखिएगा, ये चीज़ें जो है ये सिर्फ एक फेज़ है। थोड़ा सा समय जो आता है हर किसी की ज़िंदगी में आता है, हर 10-15 दिन में एक बार ऐसा समय आता है कि लगता है कोई भी चीज़ मेरे साथ में सही क्यों नहीं हो रही। तो आज वही दिन है, इस दिन को गुजारने की कोशिश कीजिएगा। जो भी काम कर रहे हैं उनको बहुत ही ज़्यादा सावधानी से काम करना है। जो व्यापारी हैं उनको बहुत ही ज़्यादा सोच समझ के चालाकी से आज के दिन अपना काम करना है। भीड़ बहुत आने वाली है, उस भीड़ को मैनेज करना, अपने सामान को प्रोटेक्ट करना, अपनी दुकान को, अपने मुनाफे को प्रोटेक्ट करना आज सिर्फ और सिर्फ आपकी जो तर्क शक्ति है उस पर ही निर्भर करेगा। यात्रा जो भी करने वाले हैं, खास तौर पे जो खुद की गाड़ी से करते हैं, आज के दिन अपनी गाड़ी से यात्रा ना करें तो ज़्यादा सही रहेगा। ये एक चेतावनी मान लीजिएगा। यहीं पे जो भी लोग स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों से गुजर रहे हैं तो ऐसे में आज के दिन गठिया से आपको दुखी होना पड़ सकता है। और ऐसे में ही किन लोगों के साथ में उठते बैठते हैं, कहां पे जा रहे हैं, किन लोगों के साथ में जा रहे हैं, क्या बातें कर रहे हैं, इस पे थोड़ा गौर फरमाइएगा। क्योंकि जिस तरीके से आप खुले में बात कर रहे हैं, कुछ भी बात कर रहे हैं, आसपास में कोई ना कोई है जो सब सुन रहा है और आपको देख रहा है, और उसकी आंखों में आपकी इज्जत एक एक शब्द के साथ में नीचे गिर रही है। तो ऐसे में आपको आज बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है कि कहाँ पे क्या बोल रहे हैं और किसके साथ में बोल रहे हैं। आज शुभ रंग जो है वो रहेगा आपके लिए पीच कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। अब बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि के लिए फोर्थ हाउस में चंद्रमा प्रत्यारी तारा का साथ अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स। दिन को आज के दिन सिर्फ और सिर्फ 33% आपके लिए सपोर्ट का बना रहे हैं। ऐसे में डर का माहौल रहने वाला है, घर वालों से झगड़े होने वाले हैं, बहुत ही ज़्यादा एंक्शियस और डरे डरे से रहने वाले हैं। बार बार भागने की कोशिश करेंगे, चीज़ों से बच करके छुपने की कोशिश करेंगे, अपने आप अंदर ही अंदर खुद से ही आप झगड़ते रहेंगे, बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज रहने वाले हैं। करूं कि नहीं करूं, क्या करूं, कैसे करूं, ये चीज़ों से बहुत ही कंफ्यूज हो जाएंगे। और ऐसे में ही एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर जिनके हैं, या तो फिर इनफॉर्मल रिलेशन जिनके हैं, जिस रिश्ते का कोई नाम नहीं है, तो ऐसे रिश्तों से आज के दिन आपको बहुत ही ज्यादा नुकसान पहुंच सकता है। ना ही सिर्फ आपके पारिवारिक जीवन को, आपको भी, आपके धन को भी। इस चीज पे आज के दिन बहुत ही ज्यादा गौर फरमाइएगा। आज शुभ रंग आपके लिए रहने वाला है पर्पल कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर टू। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। थर्ड हाउस में चंद्रमा है, मित्र तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 33 डॉट्स मिल रहे हैं जो दिन को 100% पॉजिटिव बनाने का काम करते हैं। ऐसे में आज के दिन जितना हो सके अपने पूरे दिमाग को इन्वेस्टमेंट पे आपको लगाना है। सोचना है कि जो पास में इतना कैश है, जो इतना आपके पास में धन है, उसको कहां पे इन्वेस्ट करूं कि जल्दी से जल्दी ये कंपाउंड होकर के बड़ी अमाउंट में बन सके। तो इस चीज में आज के दिन आपको दिमाग लगाने की जरूरत है। सुख सम्मान में, प्रतिष्ठा में, पराक्रम में आज के दिन आपको भारी वृद्धि देखने को मिलने वाली है। सब मिलाकर के बहुत ही ज्यादा शुभ दिन साबित होने वाला है। बहुत ही ज्यादा आपको अप्रिशिएट किया जाएगा, आपकी पीठ थपथपाई जाएगी, आपको बहुत ही ज्यादा प्रेम दिया जाएगा, हर क्षेत्र में आपको सफलता मिलेगी। ऐसे में सेल्फ कॉन्फिडेंस जो है वो भरा रहेगा और ये सेल्फ कॉन्फिडेंस छलकेगा हर किसी के ऊपर, हर किसी को दिखेगा और हर कोई आपसे इंप्रेस होता नजर आएगा। व्यापारियों को भी आज के दिन बहुत ही ज्यादा धन प्राप्ति हो सकती है, धन में लाभ देखने को मिल सकता है। और ध्यान रखिएगा, ये सिर्फ और सिर्फ आपकी खुद की काबिलियत के कारण है। इस चीज का जितना हो सके लुत्फ उठाने की कोशिश कीजिएगा। शुभ रंग रहेगा आज आपके लिए ब्राउन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फोर। अब बात करते हैं धनु राशि की। सेकेंड हाउस में चंद्रमा है, जन्म तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन को ये आज आपके लिए 40% सपोर्ट का बना रहा है। तो ऐसे में घर परिवार में जो बच्चे हैं, आपके लाइफ पार्टनर हैं, उनकी परेशानियों से, उनकी बीमारियों से आज बहुत ही ज्यादा दुखी हो सकते हैं। हो सकता है कि आप कोई चीज को लेकर के बहुत समय से उनको आगाह कर रहे थे, पर आज फाइनली जब तबीयत खराब हुई, डॉक्टर के पास में गए, तो वही हुआ जिसका डर था। इन चीजों को लेकर के आप बहुत ही ज्यादा दुखी हो सकते हैं। यहीं पे दुख इन सब की बीमारियों से तो था ही, खुद की स्वास्थ्य को भी लेकर के आज के दिन आप बहुत ही ज्यादा चिंतित रहने वाले हैं। अनसेटिस्फाइड रहेंगे खुद की जिंदगी से आज के दिन कि जो भी चल रहा है, जो चल रहा है वो क्यों चल रहा है, जिस तरीके से, इन चीजों को लेकर के बहुत ही ज्यादा उदास रहेंगे। ऐसे में ही उदासीनता के कारण ना ही काम में फोकस कर पाएंगे, ना ही जो नौकरी कर रहे हैं वो सही से अपना काम कर पाएंगे। ऐसे में आसपास वाले लोग आपका फायदा भी उठा सकते हैं, आपको नुकसान भी पहुंचा सकते हैं और झगड़े में भी फंसा सकते हैं। ऐसे में खुद को थोड़ी एनर्जी देने के लिए, खुद को थोड़ा ज़्यादा वाइब्रेंट बनाने के लिए रेड कलर का इस्तेमाल कीजिएगा। अपने आप चीज़ों को बदलता कैसे देख सकते हैं वो आपको देखने को मिलेगा। शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव।
अब बात करते हैं मकर राशि की। तो मकर राशि के लिए राशि भाव में ही चंद्रमा है, संपत तारा का साथ मिल रहा है, अष्टक वर्ग में 18 डॉट्स हैं जो आज के दिन को 100% पॉजिटिव बनाने का काम कर रहे हैं। ऐसे में आज के दिन जो भी लोग इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, खास तौर पे अपने लाइफ पार्टनर के नाम पे, तो बहुत ही ज्यादा शुभ रहने वाला है। आज जो भी लग्जरी चाहते थे, बड़ी गाड़ी खरीदना चाहते थे, बड़ा घर खरीदना चाहते थे, बड़ी टीवी, बड़ा फ्रिज खरीदना चाहते थे, तो आज वो दिन है कि आप फाइनली जाकर के वो चीज खरीद सकते हैं। दाम्पत्य सुख पूरा मिलने वाला है, पारिवारिक सुख पूरा मिलने वाला है, संपत्ति का सुख, वाहन का सुख, हर तरीके से जो सुख आज आप सोच रहे हैं कि आपको चाहिए है जिंदगी में, वो जरूर मिलेगा। खाने पीने में, भोग विलास में कोई आपको आज कमी देखने को नहीं मिलने वाली है। ऐसे में ही हो सकता है दिन के अंत तक आप अपने लाइफ पार्टनर के लिए कोई अच्छा सा नेकलेस, कोई अच्छा सा सोने का सेट खरीद करके उनको गिफ्ट कर बैठें, क्योंकि नवमी का दिन है, माता को तो इंप्रेस सब कर ही रहे हैं, तो आपके घर में जो शक्ति है उसे क्यों आज के दिन खुश ना किया जाए। कोशिश कीजिएगा कुछ नॉर्मल से हट करके अच्छा करने की, ताकि उनको भी बहुत ही ज्यादा स्पेशल फील हो। शुभ रंग आज आपके लिए रहेगा प्यार का रेड कलर और शुभ अंक रहेगा नंबर 4। अब बात करते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि के लिए ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा संपत तारा के साथ अष्टक वर्ग में 28 डॉट्स दिन को आज के दिन बना लेते हैं 67% सपोर्ट का। आज के दिन सबसे पहले आपको दो चीजों का ध्यान रखना है। जो भी लोग आज आकर के आपको उकसाने की कोशिश करेंगे कि ये चीज तो कर लो आप, कुछ भी हो, आपके लिए ये इंसान कुछ ऐसा बोल रहा था, आपके लिए वो कुछ ऐसा बोल रहा था, आप ये क्यों नहीं करते हो, आपको बहुत तरीकों से आगे पुश करने की कोशिश की जाएगी। अपने आप को समझा करके रहिएगा कि सामने वाला आपका फायदा कैसे उठाने की कोशिश कर रहा है, उस चीज को समझने की कोशिश कीजिएगा। दूसरा, आज के दिन अगर आप कोई भी प्रॉपर्टी सेल करने वाले हैं, खरीदने वाले हैं, तो उसमें दो बार सोच करके उसके बाद में निर्णय लीजिएगा। हो सके तो आज के दिन को टाल दीजिएगा, ज्यादा बेहतर रहेगा आपके लिए। दो दिन बाद में डील कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ज्यादा बेहतर रहेगा आज के दिन डील ना करें। हो सकता है कि संपत्ति से जुड़ा कोई ना कोई विवाद, कोई ना कोई लॉस आपके हाथ में पड़ जाए। ऐसे में ही यात्रा कर रहे हैं तो यात्रा में चोरी होने की संभावना, गाड़ी खराब होने की संभावना, दुर्घटना होने की संभावना आज के दिन ज्यादा प्रबल सामने नजर आ रही है। शुभ रंग आपके लिए रहेगा ग्रीन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 8। अब बात करते हैं मीन राशि की। मीन राशि के लिए इलेवेंथ हाउस में चंद्रमा है, जन्म तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स हैं। ओवरऑल आज के दिन को आपके लिए 67% पॉजिटिव बनाते हैं। तो ऐसे में आप में से कोई भी इंसान नई जॉब शुरू करना चाहता था, कोई भी नया काम शुरू करना चाहता था, खुद का बिजनेस डालना चाहता था, खुद की छोटी दुकान डालना चाहता था, तो आज का दिन है जो सबसे ज्यादा शुभ साबित होने वाला है आपके लिए।
ऐसे में ही जो भी बिजनेसमैन है आज के दिन कैश कलेक्ट करने वापस जा रहे हैं, तो ये आपके लिए आज का दिन काफी ज्यादा खुश नजर आने वाला है। जो आप चाहते हैं, जो आपने कैश मार्केट में दिया हुआ था वो वापस लेंगे तो उससे आज के दिन कोई भारी अच्छी चीज आप अपने घर परिवार वालों के साथ में खरीद सकते हैं। ऐसे में ही घर वालों से बहुत ही ज़्यादा अच्छे संबंध रहेंगे, बहुत ही ज़्यादा प्यार मिलेगा। जो चीज़ों में आपको सपोर्ट चाहिए तो वो सपोर्ट आज के दिन आपको ज़रूर देखने को मिलेगा। स्वास्थ्य में अगर आपको कोई ऐसी नज़र आ रही थी चीज़ कि प्रॉब्लम है, थकान ज़्यादा महसूस हो रही है, एनर्जी कम है, या तो फिर कोई पार्ट आपका बहुत ज़्यादा दुख रहा है, तो आज के दिन वहाँ पे रिकवरी जो है वो देखने को आपको मिल सकती है। ऐसे में आपको बस दो चीज़ों का यहाँ पे ध्यान रखने की ज़रूरत है। सबसे पहले जो आपके शत्रु हैं वो आज के दिन अगर आपके आसपास में मंडरा रहे हैं तो आपके कान खड़े हो जाने चाहिए कि वो क्या सोच रहे हैं, क्या करने वाले हैं, क्या बोल रहे हैं, उसकी चीज़ आपको पहले समझ में आ जानी चाहिए। दूसरा, जो भी खर्चे करते हैं आज, बिना बात के खर्चों से बचना है। जो खर्चे घर वालों के लिए खुशी के लिए किए जाए वो सही है, जो सिर्फ और सिर्फ खुद को खुश करने के लिए, दूसरे लोगों को दिखाने के लिए की जाए, उन चीजों से आज के दिन आपको बचना है। शुभ रंग आज आपके लिए रहेगा ऑरेंज कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 8। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। आइए अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की कि पान के पत्तों से नवरात्रि में कामना पूर्ति कैसे हो सकती है। तो सबसे पहले नवरात्रि के दौरान सुबह 4 बजे से 6 बजे के बीच में नहा धोकर पूजा पर बैठ जाना चाहिए है, क्योंकि इस समय को ब्रह्म मुहूर्त माना जाता है। उसके बाद मां भुवनेश्वरी और सौभाग्य सुंदरी की आपको पूजा करनी है और पान के पत्ते की जड़ को घिसकर उनका तिलक करें। ऐसा करने से आपकी वाणी में मधुरता आएगी और खूबसूरती में भी वृद्धि होगी, साथ ही साथ आपके आकर्षण शक्ति में भी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। दूसरा उपाय आता है, किसी भी रोग से मुक्ति पाने के लिए साबुत जटा वाला नारियल आपको लेना है। अपने ऊपर से 21 बार उसे उबारना है। कैसे करेंगे? क्लॉकवाइज करते हैं। ऐसे जब क्लॉक कैसे घूमती है, फ्रॉम राइट टू लेफ्ट जाती है, तो वैसे ही आपको भी करना है अपने सिर के ऊपर से 21 बार। अब उस नारियल में कपूर डालकर उसे जला देना है। वहीं जरूरी काम में बार-बार बाधा आने पर नवरात्रि काल में रोजाना सुबह श्री राम रक्षा स्तोत्र का आपको पाठ करना है। ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा लाभकारी सिद्ध हो सकता है। साथ ही साथ में नवरात्रि के 9 दिन आप ओम सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते इस मंत्र का जाप भी करें।
अब तीसरा उपाय, नवरात्रि में आप कर्ज से भी छुटकारा पा सकते हैं। इस दौरान आने वाले मंगलवार को पान का एक साबुत पत्ता लेकर उसमें लौंग और इलायची रखकर उसका बीड़ा बना लें। किसी भी हनुमान मंदिर में जाकर उसे अर्पित कर दीजिए और कर्ज की समस्या से निदान पाने की ये आपको मनोकामना जाहिर करनी है। ऐसा करते ही आपकी जितनी भी परेशानियां हैं अपने आप हनुमान जी हर ही लेंगे। चौथा उपाय आता है धन लाभ के लिए। धन लाभ के लिए अष्टमी और नवमी के दिन, यानी कि आज जो नवमी है, नवमी के दिन साफ स्थान पर उत्तर की दिशा में मुंह करके आपको बैठना है। अपने सामने एक थाली में कुमकुम से रंग कर बनाए लाल चावलों की एक ढेरी बनाकर उस पर श्री यंत्र स्थापित करना है और इस श्री यंत्र के सामने चमेली के तेल के नौ दीपक जलाकर लक्ष्मी का मंत्र ओम श्रीम श्रिये नमः इस मंत्र का जाप करना है। पांचवा उपाय, जहां पे ग्रह कलेश ज्यादा होता है या हो रहा है तो कोई घर में परेशानी हो तो आपको इस नवरात्रि के नौवें दिन लगातार पान के पत्ते पर केसर रखकर दुर्गा स्तोत्र और दुर्गा जी की नामावली का पाठ करना है। घर में सुख शांति का प्रवाह आप अपने आप बहुत ही जल्द देख पाएंगे। छठा उपाय उन लोगों के लिए जो नौकरी में प्रमोशन चाहते हैं या तो फिर व्यापार में बढ़ोतरी में अड़चने देख रहे हैं, तो आप सभी को नवरात्रि में यह उपाय जरूर करना है। पान के पत्ते के दोनों तरफ सरसों का तेल लगाना है और इसे मां दुर्गा को अर्पित कर देना है। इसके बाद पान के पत्ते को अपने सिर के पास रखकर सो जाना है। अगले दिन सुबह उठकर इस पान के पत्ते को किसी दुर्गा मंदिर के पीछे रख करके आपको आ जाना है। सभी बाधाएं जो हैं वो दूर होंगी और कार्य में आपको प्रगति देखने को मिलेगी। सातवां उपाय, व्यापार में सफलता अगर आप पाना चाहते हैं तो नवरात्रि में नौ दिनों तक एक ही समय पर पान का बीड़ा मां दुर्गा के मंदिर में आपको जाकर के चढ़ाना है। आपको व्यापार में जरूरी ही लाभ मिलेगा। यहां पे आपको ध्यान रखना है कि हर दिन एक निश्चित समय पर ही आपको जाना है, वरना इसका लाभ जो है उपाय का नहीं मिल पाएगा। आठवां उपाय, नवरात्रि की नवमी तिथि को शिव मंदिर में जाकर शिवलिंग पर दूध, दही, घी, शहद और शक्कर ये मिला करके चढ़ाना है। अच्छे से स्नान करवानी है। इसके बाद मंदिर की सफाई भी आपको स्वयं करनी है। महादेव का अगर श्रृंगार कर सकते हैं तो पूरे मन से कीजिएगा। अब भोले का ध्यान करते हुए मंदिर से आप घर लौट जाएं। इससे विवाह संबंधित जो भी आपकी मनोकामना है वो आपको पूरी होती जरूर दिखेगी। अब नौवां उपाय, यदि आपके घर में पारिवारिक समस्याएं बहुत ज्यादा है, कम होने का नाम ही नहीं ले रही है, कोई अंत ही नहीं नजर आ रहा है, तो नवरात्रि के नौवें दिन यानी कि नवमी तिथि जो आने वाली है चौदह तारीख को, उस दिन स्नान करके निपट करके आपको जो मंत्र बता रहा हूं इसका उच्चारण करना है 108 बार और अग्नि में आहुति देनी है घी की। मंत्र कुछ इस प्रकार है। सब नर करही परस्पर प्रीति, चलही स्वधर्म निरत श्रुति नीति। इस मंत्र का जाप करना है आपको 108 बार और अग्नि में घी की आहुति देते जानी है। आप रोजाना भी इस जाप का आराम से कर सकते हैं। सिर्फ नवमी के समय आपको ये करने की जरूरत नहीं है। नवमी को शुरू कर दीजिए, पर इसको लगातार करते रहिएगा 21 दिनों तक। आप देखेंगे कि कैसे धीरे धीरे घर में जो नेगेटिविटी है वो हटती जाती है, कैसे माहौल वापस से सही हो जाता है, शुद्ध हो जाता है। घर में सब प्रेम से एक साथ में रहते हैं। घर में परिवार का माहौल जो है वो अपने आप बदलता नजर आएगा। तो ये तो हुए 9 उपाय पान के पत्तों के। इस नवरात्रि की नवमी तिथि को आप करने वाले हैं जो। पर dainik rashifal समाप्त करने से पहले बात करते हैं लक्ष्मी जी की, दीपावली की, विघ्न निवारण के लिए गणेश जी की। न केवल विघ्न विनाश ही वरन प्रत्येक कामना भी इनकी उपासना से पूर्ण होती है। हिंदू धर्म का कोई भी मांगलिक कार्य बिना भगवान गणपति की पूजा के प्रारंभ नहीं हो सकता। इतना ही नहीं, हर देवी देवता की आराधना साधना करने से पहले भगवान गणपति से ही प्रार्थना की जाती है। हिंदू धर्म में अति महत्वपूर्ण देव हैं देवाधिदेव गणपति और मां लक्ष्मी प्रत्येक व्यक्ति के संपूर्ण जीवन की आराध्य है, संसार का आधार है। मां लक्ष्मी की कृपा से धन, यौवन, रूप, पद, प्रतिष्ठा, यश, कीर्ति सभी उपलब्ध हो जाता है। इसलिए कि मां लक्ष्मी सभी कुछ देने में समर्थ हैं। विश्व में सबसे अधिक विधियां लक्ष्मी साधना से संबंधित है। जिस तरह से लक्ष्मी जी और गणेश जी अपने अपने क्षेत्रों में अलग-अलग महारत रखते हैं, अगर इन दोनों शक्तियों का आशीर्वाद मिल जाए तो हमारी सभी कामनाएं पूरी हो सकती है। आप पा सकते हैं अपार धन, यश, वैभव। जहां लक्ष्मी जी की पूजा उपासना आपको लक्ष्मीवान बनाती है, वहीं बुद्धि प्रदाता विघ्न विनाशक गणपति जी आपको तीक्ष्ण बुद्धि, चतुराई प्रदान करने में सफल साबित होते हैं। लक्ष्मी जी को चीरकाल तक आपके जीवन में रुकने में आ रही विघ्नों का विनाश करती हैं। और दीपावली का महापर्व आने वाला है और हर कोई चाहता है कि इस पावन पर्व पर वह माता लक्ष्मी को और भगवान गणेश को प्रसन्न करने और अपने जीवन को संवार पाए।
अपने कष्टों को सौभाग्य में परिवर्तित कर पाए, अपने दुखों को दूर कर भौतिक सुखों की प्राप्ति कर पाए। तो आपके लिए यह दीपावली एक अवसर हो सकता है। पर लक्ष्मी विनायक कलश के माध्यम से पूजा करने का, स्थापित करने का अकेला मौका यही मिलने वाला है। आप आज प्रण लें कि आप अपना भाग्य बदलेंगे। आवाहन कीजिए सुख समृद्धि का, ऐश्वर्य का इस दीपावली के महापर्व पर। आशा करता हूं कि जो आपको इतनी जानकारी दिया हूं, इतने उपाय बताया हूं, इतनी सारी मेहनत किया हूं आज, इससे आपका जीवन कुछ तो सुधर ही पाएगा। बस बात यहां पे यही आती है कि एपिसोड देख करके, सिर्फ सोच करके बदल नहीं सकते जीवन को। जो उपाय बताया हूं वो जब तक करेंगे नहीं तब तक सुधर नहीं पाएंगे। इस बात को गांठ बांध लीजिएगा। हमेशा की तरह यही हमेशा प्रार्थना करता हूं कि आप और आपका परिवार सुखी रहे, संपन्न रहे, सुरक्षित रहे। घर में बड़े बूढ़ों का आशीर्वाद आपको हमेशा मिलता रहे। हमेशा की तरह जय श्री राम एवं जय हिंद।